नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम मिनी कंप्यूटर के बारे में जानेंगे कि मिनी कंप्यूटर क्या है, इसके प्रकार और मिनी कंप्यूटर के लाभ तथा हानियों के बारे में भी विस्तार से जानेंगे। मिनी कंप्यूटर एक मिड रेंज कंप्यूटर होता है। इसका आकार माइक्रो कंप्यूटर से बड़ा तथा मेनफ्रेम कंप्यूटर से छोटा होता है। यह एक मल्टी यूजर कंप्यूटर सिस्टम होता है, अर्थात इसमें एक समय में एक से अधिक यूजर काम कर सकते हैं। इसे 1960 के दशक में सार्वजनिक तौर पर पेश किया गया था। मिनी कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर की तुलना में शक्तिशाली होता है। तो आइए मिनी कंप्यूटर के बारे में विस्तार से जानते हैं कि मिनी कंप्यूटर क्या है। What is mini computer? Mini computer एक मिड रेंज तथा मल्टी प्रोसेसिंग कंप्यूटर होता है, जो एक साथ एक से अधिक लगभग 250 यूजर को काम करने की अनुमति देता है। इसका उपयोग ज्यादातर बिजनेस तथा फर्म में किया जाता है। यह माइक्रो कंप्यूटर से बड़ा, कीमती तथा गणना करने की गति में तेज होता है। मिनी कंप्यूटर को सबसे पहले आईबीएम कॉरपोरेशन के द्वारा 1960 के दशक में विकसित किया गया था। उस समय इसकी कीमत लगभग 16,000 डॉलर थी। 1960 के दशक में ट्रांसिस्टर तकनीक का उपयोग केवल छोटे कंप्यूटरों के निर्माण के लिए किया जाता था। आज के समय में माइक्रो कंप्यूटर का उपयोग वैज्ञानिक एप्लीकेशन तथा तकनीक के संचालन के लिए सर्वर के रूप में किया जाता है, इसलिए इन्हें सर्वर के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि इन्हें कई डिवाइसों या कंप्यूटरों के साथ कनेक्ट किया जा सकता है। मिनी कंप्यूटर के प्रकार। Types of mini computer. Mini computer कई प्रकार के होते हैं जिन्हें हम अपने दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं। ये काफी पोर्टेबल होते हैं, अर्थात इन्हें कहीं ले जाना या कहीं से लाना काफी आसान होता है। मिनी कंप्यूटर के कुछ मुख्य प्रकार जो निम्नलिखित हैं। Smartphone, iPad, tablet, desktop, notebook, drawing table. Mini computer के उपयोग। Use of mini computer. Mini computer का उपयोग काफी जगहों पर भिन्न भिन्न उद्देश्य से किया जाता है। इनके कुछ उपयोग निम्नलिखित हैं। मिनी कंप्यूटर का उपयोग उद्योग क्षेत्र में डेटा मॉनिटरिंग तथा डेटा कंट्रोल के लिए किया जाता है। इसका उपयोग यूनिवर्सिटी में भी बड़े डेटा को प्रोसेस करने के लिए किया जाता है। मिनी कंप्यूटर का उपयोग छोटे व मध्यम वर्ग के बिजनेस में कॉम्प्लेक्स डेटा को प्रोसेस करने के लिए किया जाता है। मनोरंजन तथा हार्डकोर गेमिंग के लिए भी मिनी कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग इंजीनियरिंग एनालिटिक्स के लिए किया जाता है। साइंटिफिक रिसर्च तथा एनालिसिस के लिए भी मिनी कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। मिनी कंप्यूटर का उपयोग डेटा मैनेजमेंट के लिए किया जाता है। मिनी कंप्यूटर के उदाहरण। Examples of mini computer. Mini computer के कुछ मुख्य उदाहरण जो निम्नलिखित हैं। हनीवेल 200, नोड 100, एप्पल आईपैड, एचपी मिनी 110, TI 990, Samsung tab, एप्पल आईफोन इत्यादि। मिनी कंप्यूटर के लाभ, advantage of mini computer. Mini computer के कुछ मुख्य लाभ जो निम्नलिखित है। मिनी कंप्यूटर एक साथ एक से अधिक कार्यों को कर सकता है। यह एक मल्टीटास्किंग तथा मल्टीप्रोसेसिंग कंप्यूटर होता है। मिनी कंप्यूटर का आकार मेनफ्रेम तथा सुपर कंप्यूटर की तुलना में छोटा होता है। मिनी कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर की तुलना में अधिक विश्वसनीय और तेज होते हैं। मेनफ्रेम तथा सुपर कंप्यूटर की तुलना में माइक्रो कंप्यूटर की कीमत तथा ऊर्जा की खपत कम होती है। मिनी कंप्यूटर काफी पोर्टेबल होते हैं, अर्थात इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना काफी आसान होता है। इनकी स्टोरेज क्षमता माइक्रो कंप्यूटर की तुलना में अधिक होती है। मिनी कंप्यूटर की हानियाँ, डिसएडवांटेज ऑफ मिनी कंप्यूटर। किसी चीज के लाभ के साथ साथ उसकी कुछ हानियाँ भी होती है। उसी प्रकार मिनी कंप्यूटर की भी कुछ हानियाँ जो निम्नलिखित है। माइक्रो कंप्यूटर की तुलना में मिनी कंप्यूटर काफी महंगे होते हैं। मेनफ्रेम तथा सुपर कंप्यूटर की तुलना में मिनी कंप्यूटर की डेटा प्रोसेसिंग स्पीड कम होती है। मिनी कंप्यूटर में यूएसबी पोर्ट नहीं होते हैं। इनकी स्टोरेज क्षमता कम होता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस विषय पर आर्टिकल पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।